हाय एवरीवन गाइस आज की रेसिपी बहुत सिंपल वाली है जो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। I am sure सबको ही बनानी आती होगी। बट uh, मेरे एक फ्रेंड है जिनको कुकिंग बिल्कुल भी नहीं आती है वो अकेले रह रहे हैं जॉब कर रहे हैं बाहर तो उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट किया था कि सिंपल और झटपट बनने वाली कोई रेसिपी उन शेयर करूँ अपने चैनल पे। तो गाइस मैं भिंडी की रेसिपी जो है बिल्कुल सिंपल वे में शेयर कर रही हूँ। तो मैंने क्या किया, कढ़ाई चढ़ा दी, उसको गरम किया, उसमें थोड़ा सा बड़ा टेबल स्पून, बड़ा स्पून जो होता है ना, एक चम्मच वो ऑयल लिया, सरसों का ऑयल, उसमें मैंने हींग डाल दिया, ज़ीरा डाल दिया और उसमें खड़ा ये जो साबुत धनिया होता है ना, वो डाल दिया। तो वो क्रैकल हो गया तो उसके बाद मैंने इसमें जो गार्लिक है वो थोड़ा क्रश करके डाल दिया। अब इसको मैं थोड़ा सा भूनूँगी ऑयल में अच्छे से जब तक कि इसमें अच्छे से भीनी भीनी खुशबू आनी शुरू हो जाएगी, तब तक मैं उसको थोड़ा सा फ्राई करूँगी। और जब ये गार्लिक है थोड़ा सा फ्राई होता है ना तो इतना टेस्टी लगता है जब मुँह में आता है, क्या बताऊँ आपको। और अब मैंने क्या किया कि दो चार ग्रीन चिलीज़ थी, वो मैंने कट की हुई थी, वो भी मैंने इसमें डाल दी। उसको डालने के बाद जल्दी से मैंने क्या किया, इसमें अनियन डाल दिए। तो अनियन को क्या करूँगी ज़्यादा मैं अनियन को पकाऊँगी नहीं, इनको थोड़ा सा कैरमलाइज होने दूँगी ऑयल में, क्योंकि बाद में मैं इनमें भिंडी भी लेडी फिंगर जो है okra जिसको कहते हैं, वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी और फिर वो भी पकती रहेगी और साथ में जो अनियंस हैं वो भी पकना शुरू हो जाएँगे। अभी क्या है, फ़िलहाल मैं इनको थोड़ा सा कैरमलाइज होने दूँगी। तो गाइज़ मैं आपसे कह रही थी कि मेरे फ्रेंड ने मुझसे रिक्वेस्ट की थी। आप लोग सोचोगे कि क्या यार कौन सी डिश इसने आ, आज शेयर की हुई है भिंडी, ये भी कोई बताने वाली चीज़ है तो सबको आती है, बट नहीं गाइस सबको नहीं आती है, तो उसको नहीं आती तो उसने मुझसे रिक्वेस्ट की थी। तो अब मैंने क्या किया, इसमें मैंने थोड़ी सी हल्दी ऐड कर दी और हल्दी के बाद मैंने इसमें धनिया पाउडर जो है वो भी ऐड कर दिया। हल्दी हाफ टी स्पून और धनिया एक चम्मच। अब मैं क्या कर रही हूँ, इस मसाले को भी अच्छे से और इस मिक्सचर के साथ, अनियन का जो मिक्सचर है इसके साथ इसको सौते कर रही हूँ। और हीट मैंने यहाँ पे थोड़ा मीडियम टू लो कर दी है। अब मैंने क्या किया, इसमें लेडी फिंगर भी सारी जो कट करके मैंने आपको दिखाई थी, रखी थी, वो इसमें मिक्स कर रही हूँ। अब क्या है, कॉन्टिन्यूसली इसको मिक्स नहीं करना है। अगर कॉन्टिन्यूसली हम स्पून चलाते रहेंगे ना तो ये क्या हो जाएगा, लिसी लिसी सी हो जाएगी भिंडी हमारी। तो अभी मैंने इसमें गाइस सॉल्ट ऐड नहीं किया है, मैं थोड़ा सा इसको पहले पकाऊंगी और उसके बाद थोड़ा सा मुझे लगेगा कि हाँ ये थोड़ी सी नरम हो गई है, उसके बाद मैं इसमें सॉल्ट ऐड करूँगी। अभी क्या किया मैंने, इसको ढक के रख दिया, फ्लेम बिल्कुल लो कर दी। तो अब देख लीजिए, मुझे लगा कि हाँ भिंडी पक गई है, तो मैंने अब इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग जो है सॉल्ट ऐड कर दिया।
तो अब मैं इसको मिक्स करूँगी। और वन मोर थिंग गाइस जब आपकी ये भिंडी बन के तैयार हो जाएगी तो आप इसमें अनारदाने का पाउडर या आंवला पाउडर या खट्टा आम जो होता है ना, आम की कैरी जिसे बोलते हैं, वो भी आप कट करके इसमें डाल सकते हैं या कट करके डाल सकते हैं, उससे भी है इसका ना टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आता है खट्टा खट्टा सा लगता है, बहुत यम्मी होता है। तो वो सब चीज़ें भी हाँ आमचूर पाउडर भी सॉरी मैं भूल गई थी, आमचूर पाउडर भी आप डाल सकते हैं। अगर इनमें से कुछ भी ना हो आपके पास अवेलेबल ना हो तो नींबू निचोड़ के भी डाल सकते हैं इनमें। तो गाइज़ इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत झटपट।